यूपीपीसीएस 2023 के इंटरव्यू चले हुए हैं। दूसरे दिन के इंटरव्यू में दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण सवाल पूछे गए हैं। क्या है वो सवाल? क्या क्या है एआई फार्मिंग? एआई फार्मिंग के बारे में पूछा गया है। हिट एंड रन कानून में बदलाव से जुड़े प्रश्न पूछे गए हैं। परिस्थिति आधारित प्रश्न भी पूछे गए हैं। उत्पादन आधारित प्रोत्साहन योजना क्या है? पीएलआई क्या है? माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में आप क्या जानते हैं? इतिहास का पुनर्लेखन कितना सही है? भारतीय एवं पाश्चात्य दर्शन में क्या अंतर है? श्रमिकों की उत्पादक श्रमिकों की उत्पादकता कैसे बढ़ाएँगे? यूपी में आपको सबसे अच्छा क्या लगता है? अफसर बने तो ई गवर्नेंस के लिए क्या करेंगे? उच्च शिक्षा की बेहतरी के लिए सरकार क्या कर रही है? जॉब छोड़कर पाँच साल से तैयारी क्यों कर रहे हैं? उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस 2023 के इंटरव्यू के दूसरे दिन मंगलवार को विविध प्रश्नों पर, विविध विषयों पर प्रश्न पूछे गए हैं। पहले दिन की तुलना में राम मंदिर से जुड़े प्रश्नों की संख्या बहुत कम थी। अभ्यर्थियों से उनके विशेष सेवा और परिस्थिति संबंधी सवाल पूछे हैं। नैतिकता से जुड़े भी सवाल पूछे गए हैं। इंटरव्यू बोर्ड ने एक अभ्यर्थी से पूछा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फार्मिंग क्या है। पिछले कुछ समय में एआई कंपनियों ने कंपनियाँ ऐसे रोबोट विकसित कर रही हैं जो खेती के क्षेत्र में खतर खरपतवारों को नियंत्रित करने और फसल काटने जैसे कार्य आसानी से कर सकते हैं। एक अन्य अभ्यर्थी ने पूछा, एक अन्य अभ्यर्थी से पूछा कि केंद्र में लोकप्रिय सरकार को जनता दो बार चुन चुकी है, सरकार की ऐसी कौन सी नीतियाँ हैं जिनकी वजह से जनता उन्हें वोट दे रही है? सरकार की वर्तमान में क्या-क्या योजनाएँ हैं, उन्हें आप किस प्रकार कार्य रूप में परिणत करेंगे? परिस्थिति आधारित एक प्रश्न पूछा कि यदि आप अपने पद पर कार्यरत हो और आपके विभाग मंत्री असंवैधानिक कार्य लेकर आ जाएं तो आप उन्हें कैसे मैसेज करेंगे? आप एसडीएम हैं और किसी दौरे पर निकले हैं, रास्ते में कोई बेसहारा दिव्यांग बच्चा मिल जाता है तो उसके लिए क्या करेंगे? पड़ोसी देश बांग्लादेश में चुनाव से जोड़ते हुए प्रश्न पूछा कि शेख हसीना की पार्टी और विपक्षी पार्टी का नाम बताएं। कुछ प्रश्न रिपीट भी किए, जैसे हिट एंड रन कानून क्या है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के बारे में विचार रखें। साक्षात्कार के दूसरे दिन छः बोर्ड गठित किए गए थे, नब्बे अभ्यर्थियों को बुलाया गया था।